अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हीना और वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम IUI प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे। IUI प्रक्रिया क्या होती है, ये किन कपल्स के लिए अच्छा ट्रीटमेंट है, इसमें लगभग कितना खर्च आता है और इसका पूरा क्या प्रोसीजर है, इस बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगी, ताकि अगर आप भी IUI ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो इसकी पूरी प्रक्रिया आपको अच्छी तरीके से समझ में आए। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले जब कपल्स डॉक्टर के पास जाते हैं, उनकी शादी को अगर बहुत साल हो गए हैं, शादी को 3 साल हो गए हैं, 6 साल हो गए हैं, 10 साल हो गए हैं, तो डॉक्टर आपको एक ट्रीटमेंट के बारे में ज़रूर रेफ़र करते हैं जिसका नाम है IUI। IUI का फुल फॉर्म है इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन। ये एक ऐसी तकनीक है, ये एक ऐसा एडवांस ट्रीटमेंट है जो निसंतान दंपतियों को प्रेग्नेंट होने में, गर्भ रुकाने में हेल्प करता है। ये प्रक्रिया करने के लिए सबसे पहले डॉक्टर आपका एक अल्ट्रासाउंड करके यूट्रस का साइज़ देखते हैं, ओवरीज देखते हैं, कहीं आपको पीसीओडी, पीसीओएस की प्रॉब्लम तो नहीं है, क्या आपको हार्मोन्स के इंजेक्शन की ज़रूरत है। डॉक्टर्स आपकी फैलोपियन ट्यूब की भी जांच करते हैं क्योंकि फैलोपियन ट्यूब का ओपन होना IUI प्रोसीजर में बहुत इम्पॉर्टेंट है। आपके हस्बैंड का सीमन एनालिसिस होता है जिसमें हस्बैंड के काउंट, मोटिलिटी की बारीकी से जांच होती है। ये सारे टेस्ट होने के बाद डॉक्टर आपका IUI प्लान करते हैं, जिसमें पीरियड के दूसरे दिन से आपको कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं। ये मेडिसिन ओरल मेडिसिन होती है जिसको ओवुलेशन इंडक्शन भी कहा जाता है। ये मेडिसिन लगभग 5 दिन खाने की होती है। पीरियड के दूसरे दिन से पीरियड के छठवें दिन तक ये मेडिसिन आपको खानी होती है। इसमें जनरली डॉक्टर लेट्रोस, क्लोमिड ऐसी मेडिसिन आपको प्रेफर करते हैं। जिन महिलाओं की ओवरीज स्टिमुलेट नहीं होती है मेडिसिन से, ऐसे में डॉक्टर पीरियड के दूसरे दिन से इंजेक्शन्स भी शुरू करते हैं ताकि ओवरीज स्टिमुलेट हो सके। ओवरीज अगर एक बार आपकी स्टिमुलेट होना शुरू हो गई तो डॉक्टर आपको पीरियड के 8वें या 9वें दिन पे एक सोनोग्राफी के लिए बुलाते हैं। सोनोग्राफी में डॉक्टर ये देखते हैं कि जो दी गई मेडिसिन है वो प्रॉपरली काम कर रही है या नहीं, या फिर आपको इंजेक्शन्स की और ज़रूरत है। उसके ही बेसिस पे आपका ट्रीटमेंट और आगे बढ़ता है और आपको डॉक्टर हर अल्टरनेट डेज सोनोग्राफी के लिए बुलाते हैं, जिसमें ट्रांसवजाइना के थ्रू आपकी ओवरीज का स्टेटस देखा जाता है, कितने फॉलिकल्स ग्रो हो रहे हैं, कितने अंडे मैच्योर हो रहे हैं, ये सारा स्टेटस एक कार्ड के अंदर लिखा जाता है। उसके बाद में डॉक्टर आपका जब फॉलिकल 20 से 22 एम एम का बन जाता है तो आपको एक फाइनल ट्रिगर शॉट देते हैं। ये ट्रिगर शॉट देने के बाद इसमें 36 आवर के भीतर ही पेशेंट्स को क्लिनिक में बुलाया जाता है, हस्बैंड के सीमन को कलेक्ट किया जाता है और उनको वॉश किया जाता है ताकि अच्छे शुक्राणुओं को कलेक्ट करके फीमेल के यूट्रस में वजाइना के थ्रू ट्रांसफ़र किया जाए। ये बिल्कुल पेनलेस प्रक्रिया होती है, इसमें किसी भी तरह का पेन फीमेल्स को नहीं होता है और ना किसी तरह की ब्लीडिंग होती है। तो ये एकदम साधारण सी प्रक्रिया है जिसमें अंडे और शुक्राणुओं को मिलाने की कोशिश की जाती है। वैसे जब हम नेचुरली ट्राई करते हैं प्रेगनेंसी के लिए तो हमारी ओवरी से अंडा बनता है, फूटता है, ये फैलोपियन ट्यूब में आता है और उससे स्पर्म जाके मिलता है और प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है। लेकिन जिन फीमेल्स के अंदर ये प्रक्रिया नहीं हो पाती, जैसे अंडे नहीं बन पाते या वो रप्चर नहीं हो पाते या स्पर्म उन तक नहीं पहुंच पाते, तो ये सारा प्रोसीजर डॉक्टर अपनी निगरानी में करते हैं और IUI ट्रीटमेंट के माध्यम से आपको गर्भ रुकाने में हेल्प करते हैं। हो सकता है आपको पहले IUI में सफलता ना मिले, दूसरे में मिल जाए या तीसरे में मिल जाए। इसलिए IUI करवाने के टाइम पे पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और पॉजिटिव थिंकिंग रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसी किसी को 4 या 5 IUI होने के बाद सफलता मिलती है। आइए अब हम बात करते हैं कि IUI की प्रक्रिया में लगभग कितना खर्च आता है। तो हर एक स्टेट में और हर एक क्लिनिक में इसका प्राइस वेरी कर सकता है। कहीं पे ये 10,000 के अंदर हो जाता है तो कहीं पे ये 20,000 के अंदर हो जाता है, इंक्लूडिंग मेडिसिन्स। तो आपको अपने क्लिनिक में जाके इसके बारे में ज़रूर जानकारी लेनी है। अगर आप IUI करवाना चाहते हैं, जिस भी डॉक्टर से आप मिल रहे हैं उनसे आप पूरा ट्रीटमेंट के खर्चे के बारे में बात कर सकते हैं, क्योंकि हर एक क्लिनिक में अलग-अलग पैकेजेस होते हैं। अब हम बात करते हैं कि IUI प्रक्रिया की क्या सक्सेस रेट है। तो IUI प्रक्रिया बहुत ही नॉर्मल प्रक्रिया है गर्भधारण करने की, इसलिए इसमें सिर्फ 10 से 15% ही चांस होते हैं कि आप कंसीव कर सकें। IUI प्रक्रिया हो जाने के बाद डॉक्टर्स उसी दिन पेशेंट को घर भेज देते हैं और 1 से 2 दिन तक फिज़िकल कांटेक्ट में रहने की भी सलाह देते हैं और टेंशन फ्री रहने की भी सलाह देते हैं और अच्छी डाइट रखने की सलाह देते हैं। कभी-कभी डॉक्टर्स पेशेंट को प्रोजेस्ट्रॉन के टैबलेट्स, ओरल टैबलेट या वजाइना टैबलेट्स भी प्रिस्क्राइब करते हैं ताकि प्रोजेस्ट्रॉन की भरपूर मात्रा बॉडी को मिल सके और इम्प्लांटेशन सक्सेस हो सके।
अब आपका ये क्वेश्चन होगा कि IUI सक्सेस हुआ या नहीं हुआ, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो अगर आपकी पीरियड की ड्यू डेट है तो उसके 10 दिन बाद आप घर पे यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख सकते हैं, या फिर जिस दिन आपका पीरियड मिस हुआ है उसी दिन आप ब्लड टेस्ट भी करके देख सकते हैं कि आपको प्रेगनेंसी हुई है या नहीं हुई है। आई होप इस वीडियो के द्वारा मैंने आपको IUI प्रोसीजर के बारे में एकदम साधारण सी लैंग्वेज में समझाया, वीडियो के माध्यम से समझाया ताकि आपको आसानी से समझ में आए। ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए और पसंद आया तो लाइक भी ज़रूर करिए, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और इस वीडियो को आगे भी ज़रूर शेयर करें ताकि जितने भी दंपत्ति निसंतान हैं उन तक ये वीडियो पहुंच सके और वो भी इस टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठा सके। अगर आप मुझसे पर्सनली कंसल्ट करना चाहते हैं रिगार्डिंग योर इनफर्टिलिटी, तो आपकी स्क्रीन पे एक नंबर फ्लैश हो रहा है, सिंपली इसको सेव कर लीजिए और व्हाट्सअप करिए आई वांट अपॉइंटमेंट। आगे का प्रोसीजर मेरी टीम आपको गाइड करेगी। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।